तो बिल्कुल घबराने हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। कहा गया है कि <clears throat> लहरों के डर से नौका पार नहीं करती, है ना? और कठिन परिश्रम करने वाले को कभी परिश्रम बेकार नहीं होती। तो आइए मैं आपको ले चलता हूँ एक बढ़िया टॉपिक इंट्रोगेटिव से असर्टिव बनाने का बनाने के लिए। तो मेरे वीडियो के साथ अंत तक बना रहिएगा। जो भी नए नए व्यूअर देख रहे हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, हिट कर लीजिएगा, ताकि जो भी वीडियो अपलोड करें उसको नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखो आप कहेगा इंट्रोगेटिव, जैसे कि आप समझ रहे हैं कि इंट्रोगेटिव, इंट्रो और गेटिव कहेगा मतलब जिससे सवाल पूछा जाता है, जैसे what are your name या एम आई ए वाई, इस तरह का वाक्य रहता है तो उसको इंट्रोगेटिव कहते हैं। अब अगर सीधा सीधी स्वीकारात्मक दृष्टि से व्यक्त किया जाता है, जैसे I am going, we are reading, इस तरह का वाक्य रहता है तो उसको असर्टिव सेंटेंस कहते हैं। तो ऐसे वाक्य देखो कैसे बनता है, इंट्रोगेटिव रहता है तो अफर्मेटिव। तो सबसे पहले तो जानना होगा प्यारे कि इंट्रोगेटिव में वर्ब प्लस सब्जेक्ट शुरू होता है। तो वर्ब प्लस सब्जेक्ट शुरू होता है तो पहले सब्जेक्ट लाया जाता है। इंट्रोगेटिव में क्या होता है, पहले वर्ब तब सब्जेक्ट, और असर्टिव में क्या होता है, पहले सब्जेक्ट तब वर्ब, उसके बाद नॉट नहीं रहता है तो नॉट लाते हैं, सटाते हैं, और नॉट वाक्य में रहता है तो उसको हटाते हैं। ठीक है, तो पहले हम देखिए वर्ब प्लस सब्जेक्ट के बदले सब्जेक्ट प्लस वर्ब लिखते हैं। तथा वाक्य में नॉट हो तो हटाएँ, है ना। और नंबर दो में अगर वाक्य में नॉट नहीं हो तो उसे सटाएँ, अगर मतलब नहीं है तो लाना है। ठीक है, और जैसा कि आप पहले ही जान गए हैं कि इंट्रोगेटिव में सवाल पूछा जाता है तो ये लेकर प्रश्नवाचक चिन्ह होता है अंत में, और अफर्मेटिव में अंत में फुल स्टॉप होता है। तो जैसे I I am I am I a thief, है ना, इंट्रोगेटिव क्या है, एम आई ए थीफ। अब इसको हम असर्टिव सेंटेंस में बदलते हैं तो I am not a thief. देखो यहाँ एम के बाद नॉट नहीं है या आई के बाद नॉट नहीं है, सेंटेंस में नॉट नहीं है, इधर के I am not a thief हुआ। ठीक है, उसी प्रकार से नेक्स्ट में देखिए फिर इंट्रोगेटिव सेंटेंस पूछा गया है कि is she beautiful, प्रश्न चिन्ह दिया हुआ है। तो इसमें भी इसमें देखिए नॉट दिया हुआ है, नॉट नहीं दिया हुआ है, इसमें भी दी, क्या होगा, शी is not beautiful प्रश्नवाचक चिन्ह है ना। तो हम समझ रहे हैं प्यारे कि आप इस बात को समझ रहे होंगे। देखिए have I no love for you का एक मतलब हुआ कि इसमें भी सवाल जो पूछा गया है उसके में के वाक्य में नो दिया हुआ है, तो यहाँ क्या होगा, I have, I have love for you और अंत में फुल स्टॉप। तो मैं समझता हूँ प्यारे कि ये सवाल को बढ़िया से आप समझ गए होंगे और आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं हुई होगी, है ना। तो फिर मिलते हैं, राम नाम। तब तक के लिए हमें फिर से इजाज़त दें और नेट बचा-, बचाना ज़रूरी है, क्योंकि अभी बहुत सा जो कुरफात लोग हैं लगे हुए हैं, है ना। तो जय हिंद, जय भारत, फिर मिलते हैं, जय हिंद।